Hello everyone, welcome to judiciary academy और मैं हूं आप सबकी दोस्त इंदु चौहान। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about the Indian Evidence Act 1872 के बारे में। सो पर्टिकुलरली इस वीडियो के अंदर हम लोग चैप्टर नंबर सेवन के साथ डील करेंगे जो कि burden of proof की बात करता है, ठीक है। और ये कहाँ से लेके कहाँ तक के सेक्शंस कवर करता है? सेक्शन 101 से लेके 114 ए तक के सेक्शंस burden of proof के अंदर कवर होते हैं, ठीक है। अब अगर हम इन पर्टिकुलर सेक्शंस को बाइफर्केट करेंगे तो जनरल प्रूफ आता है, स्पेसिफिक प्रूफ आता है और कंक्लूसिव प्रूफ आता है, ठीक है। एक एक करके अब हम इनको डिस्कस करेंगे। सो स्पेशली जो लोग जुडिशरी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, जो लोग अपने सेमेस्टर एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैं आपको हर सेक्शन को ईजी वे में एक्सप्लेन करूंगी। मैंने नोट्स बनाए हैं जो कि इनफ हैं even for your judiciary, even for your semester exams, ठीक है। जहाँ पे हमें केस लॉज डिस्कस करने की ज़रूरत पड़ेगी हम वहाँ केस लॉज भी डिस्कस करेंगे और विद एग्जाम्पल समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे सेक्शन नंबर वन के साथ जो कि है burden of proof. अब burden of proof क्या होता है? यानी कि किसी पर्टिकुलर फैक्ट को प्रूफ करने का बर्डन, बोझ किसके ऊपर होता है, ठीक है। सबसे पहले एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि मैं अगर कोर्ट में जाके कहती हूँ कि पर्टिकुलर कोई पर्सन है, या फिर चलो मैंने कोर्ट में जाके कहा कि रिया ने चोरी की है, ठीक है। अब मैं क्या चाहती हूँ, मैं कोर्ट को चाहती हूँ कि कोर्ट इस पर्टिकुलर फैक्ट को बिलीव करे, इस चीज़ को माने और जो जजमेंट है उसको मेरे फेवर में देते हुए रिया को कोई पनिशमेंट दे, जो कि थेफ्ट का जो भी पनिशमेंट है वो दे, ठीक है। अब burden of proof, अब ये बात प्रूफ कौन करेगा कि रिया ने सच में चोरी की है? अगर मैं चाहती हूँ कि कोर्ट इस फैक्ट को बिलीव करे तो burden of proof, इस पर्टिकुलर फैक्ट को प्रूफ करने का बर्डन भी मेरे ऊपर होगा, ठीक है। अब चलिए ज़रा देखते हैं कि बेरेक के अंदर क्या चीज़ है। बेरेक की ईजी लैंग्वेज मैंने यहाँ लिखी है जो क्या कहता है, whoever desires any court to give the judgment as to any right or liability which depends on any fact, यानी कि अगर कोई भी पर्सन कोर्ट से डिज़ायर करता है कि जो जजमेंट है वो उसके फेवर में या उसके, उसकी तरफ से दिया जाए, उसके जैसा दिया जाए जैसा वो चाहता है ऑन अ फैक्ट, तो जो burden of proof है उस फैक्ट को प्रूफ करने का वो उसी पर्सन पे होगा जो डिज़ायर करता है, यानी जो चाहता है, ठीक है। Then this is called the burden of proof. एक एग्जाम्पल मैं दे चुकी हूँ, एक अब अपन एग्जाम्पल देखते हैं जो हमने बेरेक्ट के अंदर दे रखा है, आप लोग देख सकते हैं सब। यहाँ पे दो लोग हैं, ए और बी हैं। ए ने कहा कि बी ने कोई क्राइम कमिट किया, जैसे कि मैंने ऊपर एग्जाम्पल दिया था कि रिया ने चोरी करी, तो यहाँ पे बी ने कोई क्राइम कमिट किया। अब ए डिज़ायर करता है कोर्ट से to give judgement against B. अब यहाँ पे, यहाँ पे जो burden of proof है वो ए के ऊपर होगा। क्यों? यहाँ पे ए डिज़ायर कर रहा है कि कोर्ट उसके फेवर में जजमेंट देते हुए बी के अगेंस्ट जज, बी के अगेंस्ट जजमेंट दे।
ठीक है, तो burden of proof कौन, कौन प्रूव करेगा कि उसने क्राइम कमिट किया है? ए यहाँ पे प्रूव करेगा कि उसने क्राइम कमिट किया है। So this is the normal कि burden of proof क्या होता है। इसमें कुछ हाथी घोड़ा चीज़ थी नहीं जो बहुत डिफिकल्ट हो, ईजी सा सिंपल सा वे है। जो चाहता है, जो डिज़ायर करता है कि कोर्ट उसके फेवर में उसके फैक्ट्स को बिलीव करते हुए जजमेंट दे, तो ये उसी के ऊपर बर्डन होगा कि वो उन फैक्ट्स को प्रूव करे ताकि कोर्ट उसको बिलीव करके जजमेंट दे दे। ठीक है, अब चलते हैं हमने नेक्स्ट सेक्शन के। तो सबसे पहले हम 101 के अंदर हम लोग डायरेक्ट देख चुके हैं, एग्जाम्पल देख लिए हमने। चलिए बात करते हैं दो केस लॉस की। ठीक है, अब बात करें अगर हम Gauri Shankar versus Union of India में। अब इस केस के अंदर देखो बेसिकली क्या होता है, जब आप मेंस के लिए प्रिपेयर करो चाहे प्री के लिए प्रिपेयर करो, प्री के लिए तो देखो शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं जो हमेशा डायरेक्टली फॉर्म किए जाते हैं, लेकिन if we talk about the mains exams के लिए अगर हम बात करते हैं तो हमें हमेशा उतना ही प्रिपेयर करना चाहिए जितना हम याद कर सकें। फर्स्ट चीज़, क्योंकि जितना आप बहुत सारा लिख लो और आप उतना याद ही नहीं कर सकते, और याद भी कर लो, चलो आपने याद भी कर लिया, लेकिन एग्जाम में जो होती है वो लिमिटेड स्पेस होती है, आपको हर क्वेश्चन का आंसर उस लिमिटेड स्पेस के अंदर ही लिखना होता है। तो हमेशा अपने आंसर्स को इस वे में प्रिपेयर करना चाहिए कि सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें भी कवर हों, एग्जामिनर को ये भी पता चले कि आप क्या लिखना चाहते हैं। ठीक है, आपको ऑलमोस्ट इसके बारे में सब इंपॉर्टेंट बातें पता हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में, इसी वे से आपको अपना आंसर प्रिपेयर करना चाहिए। ठीक है, अब अगर मान लो आ जाएगा burden of proof क्या होता है, तो आपने सेक्शन 101 लिखा, आपने एग्जाम्पल दिए, आपने दो केस लॉज बताए, this is enough, इतना बहुत है। केवल burden of proof आता है तो इतना बहुत है। ठीक है, तो सिमिलरली अब चलिए ये तो हो गई थोड़ी सी ज्ञान की बातें। अब ज़रा हम बात कर लेते हैं Gauri Shankar versus Union Union of India के बारे में। इस पर्टिकुलर केस के अंदर क्या कहा था कि अगर लेजिस्लेचर कोई लॉ बनाती है तो ये प्रिज्यूम किया जाएगा कि वो करेक्ट है, कि वो लॉ सही है। ठीक है, अब अगर कोई आके ये कहता है कि ये गलत है तो burden of proof उसी पर्सन के ऊपर होगा जो उसे गलत बोल रहा है। ठीक है, गौरी शंकर के केस में क्या कहा कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने ये हेल्प किया था कि अगर लेजिस्लेचर कोई भी लॉ बनाती है तो हमेशा ये चीज़ प्रिज्यूम की जाएगी कि वो सही है। अगर कोई आके कहता है that this is wrong तो उसके ऊपर burden of proof है कि आप प्रूफ कीजिए कि ये गलत है। I hope आपको गौरी शंकर का केस पर आ, समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं दास्ताना, दास्ताने वर्सेस दास्तानी का केस। इसमें बेसिकली इतना ही कहा गया था कि जहाँ पे भी सिविल सूट होगा जो burden of proof है वो प्लेंटिफ पे होता है। अब एक बात और मैं बताती हूँ आपको केस लॉज के बारे में।
मान लीजिए आप बहुत सारी चीज़ें प्रिपेयर कर रहे हैं, जैसे आपने, आपको मान लीजिए दो केस लॉस, केस लॉस के साथ आपका आंसर हमेशा अच्छा होता है, ठीक है, ये बात है। लेकिन अब अगर आप उसके फैक्ट्स, उसके हर एक एक डिटेल में प्लेंटिफ ने क्या कहा, डिफेंडेंट ने क्या कहा, कोर्ट ने क्या कहा, इन सब चीज़ों में जाएंगे तो एक केस, एक केस लिखने के लिए अंदर आप लोग दो या तीन पेजेस लिख देंगे, ठीक है। इसलिए सबसे बेटर ये होता है कि आप हमेशा जजमेंट पे फोकस करें कि कोर्ट ने जजमेंट क्या दिया। अगर आप जजमेंट लिख देते हैं that's enough. Important जो बहुत लैंडमार्क जजमेंट होते हैं ऑफकोर्स उनके फैक्ट्स, उनके बारे में हर चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। आपको उसको इसी तरीके से प्रिपेयर करना चाहिए कि आपको एग्जाम में कैसे लिखें। लेकिन यहाँ पे हम बात एक नॉर्मल क्वेश्चन की करते हैं, इसलिए हमेशा आपको अपने आंसर्स के अंदर जजमेंट हमेशा मेंशन कीजिए, चाहे, चाहे आप और चीज़ें मेंशन कर पाएँ या नहीं। सो चलो यहाँ वापस से थोड़ी बहुत बीच में ज्ञान की बात हो गई। अब हम आगे बढ़ते हैं जो कि है सेक्शन, मैंने यहाँ पे टू लिख दिया है, it's hundred and to, ठीक है, करेक्ट कर लो। अब ओनस ऑफ प्रूफ क्या होता है? अब ओनस ऑफ प्रूफ को एविडेंस एक्ट में तो कहीं डिफाइन नहीं किया गया है, ठीक है, एविडेंस एक्ट में कहीं पे भी इस चीज़ को डिफाइन नहीं किया गया है। ये क्या कहता है? Burden of proof shall be on the person who shall fail if no evidence is given from either side. अब इसको मैं यहाँ से समझा दूँ, आपको नहीं समझ में आएगा अनटिल अनलेस जब तक आप एग्जाम्पल नहीं देखते। लेकिन सिंपल सी एक बात बताते हैं, जैसे burden of proof क्या होता है कि किसी पर्टिकुलर फैक्ट को प्रूफ करना है, उसका बर्डन किस पर्सन पे होगा। ओनस ऑफ प्रूफ क्या होता है? The burden to produce the evidence, ठीक है, यानी कि एविडेंस प्रोड्यूस करने का किसके ऊपर बर्डन होगा, ठीक है। अब ज़रा इसको पहले एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ ताकि आपको ईजिली समझ में आए कि यहाँ पे ओनस ऑफ प्रूफ क्या चीज़ है, ठीक है। अब दो लोग हैं, ए और बी है, ठीक है। अ, इन्होंने लैंड, एक लैंड के लिए जो कि बी के पोजेशन में है, ठीक है, एक लैंड है जो बी के पोजेशन में है, लेकिन ए ने बी को सू किया है एक लैंड के लिए। अब ए कह रहा है कि वो जो लैंड है उसको सी, यानी कि सी ने दी थी, ठीक है, यानी सी ने ए को ये लैंड दी थी, और सी कौन है यहाँ पे? बी के फादर, ठीक है। ए ने कहा कि जो लैंड है वो मुझे सी ने दी थी जो कि बी के फादर हैं। अब अगर दोनों तरफ से कोई भी एविडेंस नहीं शो किया जाता, ना तो ए कुछ कहता है, ए ने एक स्टेटमेंट देके छोड़ दिया, एक फैक्ट बता के छोड़ दिया, फैक्ट्स पे जजमेंट नहीं दिया जाता है, you need to prove them, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ए भी कुछ नहीं कह रहा है और बी भी कुछ नहीं कह रहा है, ठीक है, तो बी के पास पोजेशन है और उसकी तरफ उसके पास ही लैंड रहेगी, यानी कि जो पोजेशन होगा वो उसी का रह जाएगा। इसीलिए यहाँ पे burden of proof किसके ऊपर शिफ्ट होता है? ए के ऊपर। यानी ए को ये चीज़ प्रूफ करनी पड़ेगी कि जो लैंड है वो सी ने ए को दी थी। ठीक है, ओनस ऑफ प्रूफ क्या होता है? शिफ्ट होता रहता है। अगर आपने कहीं से दोनों साइड से एविडेंस नहीं आता है, यानी मान लो जो भी फेल हुआ, तो burden of proof क्या होता है? शिफ्ट होता रहता है। Sorry, onus of proof shift होता रहता है। ओनस ऑफ प्रूफ बेसिकली क्या होता है? Burden to produce a evidence. अगर ए यहाँ पे एविडेंस प्रोड्यूस नहीं करेगा कि सी ने उसको लैंड दी थी, तो वो जो पोजेशन है वो बी का ही रह जाएगा। ठीक है, so that can be shifted from one, uh, one to the another party. Such shifting is the continuous process of evaluation. मतलब कि बेसिकली शिफ्ट होता रहता है और उसी के थ्रू वो चीज़ जो केस है वो पर्टिकुलर चीज़ इवॉल्व होती रहती है। ठीक है, I hope आपको ओनस ऑफ प्रूफ और burden of proof समझ में आया होगा। Burden of proof simple है, जिसने उस पर्टिकुलर फैक्ट को अजर्ट किया, माना, burden of proof उसी पर्सन के ऊपर होगा उस फैक्ट को प्रूफ करने का। ओनस ऑफ प्रूफ की बात की जाए तो एक पर्टिकुलर फैक्ट है, लेकिन अगर दोनों तरफ से एविडेंसेस नहीं आए तो जो फेल होगा burden of proof उसके ऊपर आ जाता है कि वो उस चीज़ को लेकर क्या दे, एविडेंसेस दे। सो, ये हो गया हमारा ओनस ऑफ प्रूफ की बात है, यानी कि ये जो दो हमने सेक्शंस पढ़े वो जनरल, जनरल प्रूफ की बात करते हैं। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं स्पेसिफिक burden of proof की। ये कोई बहुत हार्ड चीज़ें नहीं, बहुत सिंपल सिंपल है। अगर एक बार में आपको समझ में आ गया तो बहुत क्लियर है, कुछ भी हार्ड नहीं है इसमें। अब सेक्शन हंड्रेड एंड थ्री क्या बात करता है? Burden of proof as to a particular fact, यानी कि कोई भी पर्टिकुलर फैक्ट है तो उसका burden of proof किस पे होगा? सिंपल, उसी पर्सन पे होगा जो कोर्ट को बिलीव करवाना चाहता है, वो विश करता है कि कोर्ट उस पर्टिकुलर फैक्ट की एग्जिस्टेंस में बिलीव करे। ठीक है, तो burden of proof किस पर्सन पे होगा? उसी पर्सन पे होगा जो ये उसके एग्जिस्टेंस में बिलीव करता है। ठीक है, एक्सेप्ट यहाँ पे एक एक्सेप्शन है जो कि 103 में मेंशन है, और वो ये कहता है कि अगर लॉ ने प्रोवाइड किया है कि इस पर्टिकुलर फैक्ट का बर्डन जो प्रूफ है वो इस पर्टिकुलर पर्सन पे होगा, तब डिफरेंट चीज़ है। अदरवाइज जो burden of proof है वो किसके ऊपर होगा? A person who believes in that fact and wants the court to believe that fact. ठीक है, सो अब बात करते हैं इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल की। अगेन बैरिक का एग्जाम्पल है। ए और बी हैं, दो लोग हैं। ए ने प्रोसिक्यूट किया है बी को। ए ये कहता है कि बी ने थेफ्ट कमिट किया है टू सी, और ये चाहता है कि कोर्ट इस चीज़ को बिलीव करे। अब अगर वो चाहता है कि कोर्ट उस चीज़ को बिलीव करे तो आप प्रूफ कर दो, कोर्ट बिलीव कर लेगा। तो burden of proof किस पे हो गया? ए पे हो गया। वेरी सिंपल। ठीक है, अब बी ये कहता है, अब अगर मान लो अब चोरी के समय बी ये कहता है कि नहीं मैं तो जो समय चोरी हुई मैं था ही नहीं, तो ये अगेन फैक्ट हो गया है। अब बी चाहता है कि कोर्ट इस चीज़ को बिलीव करे, तो वापस से अब burden of proof किसके ऊपर है, बी के ऊपर है कि तुम प्रूव करो कि तुम उस समय वहाँ पे नहीं थे, तो कोर्ट बिलीव कर लेगा और उस हिसाब से जजमेंट दे देगा। ठीक है, so burden of proof as to particular fact किस पे होगा, उसी पर्सन पे होगा who wishes the court to believe the existence of that fact. ठीक है, एक्सेप्ट अगर लॉ प्रोवाइड करता है किसी पर्टिकुलर पर्सन पे है बर्डन। ठीक है, उसके बाद में हमने एग्जाम्पल देख लिया। अब बात करते हैं हम सेक्शन 104 की। बहुत ही सिंपल, 103 भी बहुत सिंपल था, 104 भी बहुत सिंपल है। Burden of, uh, burden of proof, देखो बीओपी का मतलब यहाँ पे burden of proof है। Fact, uh, to proved to make the evidence admissible. अब देखो इसमें क्या बात है कि यहाँ पे, अ, burden of proof किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि कोई फैक्ट है, आप उसको प्रूफ करेंगे तो ही आपका जो एविडेंस है वो एडमिसिबल होगा कोर्ट के अंदर। ठीक है, यानी कि आपको अपने एविडेंस को एडमिसिबल करवाने के लिए, कोर्ट में एडमिसिबल करवाने के लिए आपको उस फैक्ट को प्रूव करना होगा, और उस फैक्ट को प्रूव करने का बर्डन किस पे होगा वो सेक्शन 104 हमें बताता है। मैं एक बार वापस से बोल देती हूँ, अगर आपको अपने किसी एविडेंस को कोर्ट में एडमिसिबल करवाना है तो आपको एक फैक्ट प्रूव करना है, यानी कि उस फैक्ट के बेसिस पे ही आपका जो एविडेंस है वो एडमिसिबल होगा। तो उस फैक्ट को प्रूव करने का किस पे बर्डन होगा वो 104 बताता है। अब हम देखते हैं किस पे होता है burden. The burden of proving a fact in order to enable any person giving evidence of any other fact, then वो जो burden of proof है is on that person who wishes to give the evidence, यानी कि उस इंसान पे होगा जो एविडेंस देना चाहता है। ठीक है, बहुत सिंपल। अगर आपको अपने एविडेंस को एडमिसिबल करवाना है और उसके लिए आपको किसी फैक्ट को प्रूव करना है तो उस फैक्ट को प्रूव करने का बर्डन उसी के ऊपर होगा जो अपने एविडेंस को एडमिसिबल करवाना चाहता है। ठीक है, so this is for the section 104। तो अब हम सेक्शन 104 के एक एग्जाम्पल को देख लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या कह रहा है, A wishes to prove a dying declaration by B, then A must prove the death. यानी कि अब ए को क्या करना है, ये प्रूव करना है कि जो बी ने डाइंग डिक्लेरेशन दिया था वो सही है, यानी उसको अपने एविडेंस को क्या करना है, कोर्ट में एडमिसिबल कराना है। तो इस चीज़ को एडमिसिबल कराने के लिए पहले ए को ये प्रूव करना पड़ेगा कि बी मर चुका है, यानी कि बी की डेथ हो चुकी है। So I think so 104 clear. अब बात करते हैं सेक्शन 105 की। 105 क्या कहता है, the burden of proving that case of the accused comes within the exception. यानी कि मान लीजिए मैं हूँ, मैंने कुछ मर्ड, कोई मर्डर किया है। अब मैं कोर्ट में कहती हूँ, मेरे पे केस होता है, मैं कोर्ट के अंदर जाके कहूँ कि नहीं मैंने जब ये एक्ट किया तो मैं इंटॉक्सिकेशन में थी या मैं अनसाउंड माइंड में थी, मुझे नहीं समझ में आ रहा था जो मैं एक्ट कर रही हूँ वो अमाउंट टू मर्डर हो जाएगा, तो मैं क्या कर रही हूँ, एक एक्सक्यूज़ दे रही हूँ अपने आप को, एक जनरल एक्सेप्शन ऑफ आईपीसी के अंदर डालने की कोशिश कर रही हूँ। तो इसका बर्डन किस पे होगा, ये बात कौन प्रूव करेगा कि मैं अनसाउंड माइंड की थी। सो, यहाँ पे अक्यूज्ड यानी कि मैं ही इस चीज़ को प्रूव करूँगी कि yes I was in unsound mind, मुझे इस एक्ट के बारे में वो नॉलेज नहीं था। ठीक है, तो burden of proof किस पे होगा, यहाँ पे अक्यूज्ड के ऊपर ही होगा। ठीक है, the burden of proof that the accused comes under the general exception of IPC, ठीक है, ये कहाँ किसके ऊपर होगा, अक्यूज्ड पे ही ये burden of proof होगा। Then court shall presume that absence of such circumstance, और कोर्ट पहले से क्या प्रिज्यूम किया गया कि ऐसा कोई सर्कमस्टेंसेस नहीं था, यानी कि कोई इंटॉक्सिकेशन या कोई अनसाउंडनेस, फॉर एन एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं, सिर्फ इसी चीज़ की नहीं कहेंगे। तो अगर ऐसा है तो कोर्ट एक जनरल सर्कमस्टेंसेस को लेकर ये बोलेगा कि एब्सेंट मानेगा कि नहीं ऐसा कुछ नहीं था। अब जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल, वही जो मैंने भी एग्जाम्पल दिया आपको, ए अक्यूज्ड है मर्डर के लिए और ए से, ए कहता है कि उसने ये अनसाउंडनेस ऑफ माइंड में किया, तो burden of proof ए पे है कि वो इस चीज़ को प्रूव करे कि वो अनसाउंड माइंड में था। ठीक है, अब बात करते हैं सेक्शन हंड्रेड एंड किसकी, सिक्स की। हंड्रेड एंड सिक्स क्या कहता है, the burden of proving a fact specially within knowledge, यानी कि मान लीजिए कोई भी फैक्ट है और उस फैक्ट के बारे में मैं ही जानती हूँ, यानी कि वो स्पेशली मेरी नॉलेज के अंदर ही है फैक्ट, तो उस फैक्ट को प्रूव करने की जान, प्रूव करने का बर्डन किस पे होगा, मुझ पे होगा। ठीक है, in case the burden of proof is on that person whose special knowledge the fact is, यानी कि जिस पर्सन की नॉलेज में वो स्पेशल फैक्ट है, burden of proof भी उसी पर्सन के ऊपर होगा कि वो उस चीज़ को प्रूव करे। ठीक है, जैसे कि अब एग्जाम्पल देख लेते हैं यहाँ पे इसका। A is charged that he is travelling without ticket in the train. अब ए के, ए के ऊपर चार्जेस लगे हैं कि वो बिना टिकट के ट्रेन के अंदर ट्रैवल कर रहा था। अब ए कहता है कि नहीं मेरे पास टिकट थी, ठीक है, तो यानी कि ए के अब उसके ये नॉलेज किसके पास है, कौन प्रूव कर सकता है, ए खुद प्रूव कर सकता है कि वो टिकट के साथ ट्रैवल कर रहा था। तो यहाँ पे burden of proof किस पे होगा, ए पे, in whose special knowledge that fact is, कि वो ट्रेन विद टिकट ट्रैवल कर रहा था। ठीक है, तो 105 भी हमने देख लिया, 106 भी देख लिया। अब हम बात करेंगे 107 की। ठीक है, ओके, अब सेक्शन 107 क्या कहता है, सेक्शन 107 कहता है the burden of proving a fact of a person known to have been alive within 30, यहाँ पे डेज गलत है, प्लीज़ इस चीज़ को करेक्ट कीजिएगा, it 30 years ठीक है, अब यहाँ पे बेसिकली क्या है, इस सेक्शन में हम प्रिजम्पशन ऑफ लाइफ लेते हैं, यानी कि आप ये प्रिजम्पशन लेते हैं कि जो पर्सन है वो अलाइव है, वो ज़िंदा है, यानी कि यहाँ पे प्रिजम्पशन ऑफ लाइफ होगा। एमसीक्यू में पूछा जाता है कि hundred and section, section hundred and seven के अंदर प्रिजम्पशन ऑफ लाइफ है, प्रिजम्पशन ऑफ डेथ है, तो इस टाइप का कुछ एमसीक्यू आएगा। तो यहाँ पे क्या होता है, प्रिजम्पशन ऑफ लाइफ होता है। अब ये क्या कहता है कि जब भी अगर आपके सामने एक क्वेश्चन हो कि एक कोई भी पर्सन है वो ज़िंदा है या मर चुका है, और ये चीज़ प्रूव हो चुकी है कि वो लास्ट थर्टी इयर्स में ज़िंदा था, यानी कि मान लीजिए उसको किसी ने पास्ट थर्टी इयर्स में किसी ने उसको देखा हो, किसी ने उसको कहीं पे भी सुना हो, तो उस हिसाब से अगर ये चीज़ प्रूफ हो चुकी है कि वो लास्ट थर्टी इयर्स में ज़िंदा है, तो प्रिजम्पशन यही किया जाएगा that he is alive, वो ज़िंदा है। अब अगर कोई कहता है कि नहीं वो मर चुका है, तो burden of proof भी उसी पर्सन के ऊपर होगा जो ये कहता है that he is dead. So section 107 आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही सिंपल था, इसमें कोई हाथी घोड़ा चीज़ नहीं थी, केवल एक प्रिजम्पशन लेना है, वो है प्रिजम्पशन ऑफ लाइफ हम लेके चलेंगे। अगर हमारे सामने एक क्वेश्चन है कि कोई पर्सन जिंदा है या मर गया है और हम ये प्रूफ हो चुका है कोर्ट में दैट वो पर्सन जो है वो पास्ट थर्टी ईयर्स के अंदर जिंदा था, तो हम यही प्रिजम्पशन लेके चलेंगे कि वो जिंदा है। और अगर कोई ये कहता है कि नहीं that person is not alive, he is dead, तो burden of proof उसी पर्सन के ऊपर होगा टू प्रूव that कि he is, he is dead. ठीक है, अब बात करते हैं सेक्शन 108। अब इसमें क्या है, प्रिजम्पशन ऑफ डेथ हम लेके चलते हैं। यहाँ मैंने लिखा नहीं है बट प्लीज़ इसमें लिख लीजिएगा, this is presumption of death. यहाँ पे हम प्रिजम्पशन ऑफ डेथ लेके चलते हैं। अगेन सिमिलरली यही क्वेश्चन है कि पर्सन जिंदा है या मर गया है, और ये चीज़ प्रूफ हो गई है कोर्ट के अंदर कि पास्ट सेवन ईयर्स से जो लोग उसके बारे में सुन सकते थे, या मान लीजिए मैं, अ, कोई भी पर्सन है, मैं किसी की फैमिली मेम्बर हूँ, तो मेरे बारे में मेरे कोई फैमिली मेम्बर्स, कोई नेबर्स, उन्होंने पास्ट सेवन ईयर्स तक मेरे बारे में ना कुछ सुना है ना मुझे कहीं देखा है, ठीक है, तो क्या प्रिजम्पशन लिया जाएगा, that he is dead, कि मैं मर गई हूँ। ठीक है, अब अगर कोई कहता है कि नहीं she is alive, वो जिंदा है, तो burden of proof उसी पर्सन के ऊपर होगा जो ये कहता है that he is alive. बहुत सिंपल, 108 में भी कुछ खास नहीं है, केवल इतनी सी बात है कि प्रिजम्पशन ऑफ डेथ यहाँ पे हम लेके चलेंगे। क्वेश्चन है कि कोई जिंदा है या मर गया है, और लेकिन लास्ट सेवन ईयर्स तक ना उसको कहीं देखा गया है ना कहीं सुना गया है, किन लोगों से, जो लोग उसके बारे में could have been heard if the person was alive, अगर वो जिंदा होता तो उन्होंने उसके बारे में सुना होता। तो तो अब हम क्या लेंगे, प्रिजम्पशन ऑफ डेथ लेके चलेंगे, ठीक है, और burden of proof उसी पे होगा जो ये कहता है that he is alive. Section 108 done. अब हम बात करते हैं सेक्शन 109 की। सेक्शन 109 क्या कहता है? The burden of proof as to a relationship in a case of a partners, landlord, tenant, principal and agent. यानी कि यहाँ पे तीन तरह के रिलेशनशिप्स को दिया है कोर्ट ने। यहाँ पे ये कहना चाहा है कि अगर कोई भी मैटर है जिसमें रिलेशनशिप की बात है, जो कि रिलेशनशिप चाहे पार्टनरशिप की हो, प्रिंसिपल या एजेंट की हो, या लैंडलॉर्ड या टीनेंट की हो, ठीक है, तो आप क्या करेंगे? सो ये तीन तरह की रिलेशनशिप है और ये कहा गया है दैट उन लोगों के बीच में ये पर्टिकुलर रिलेशनशिप है। यानी मान लीजिए दो पार्टीज़ हैं और आप ये कहते हैं कि कोई भी, अ, उनके बीच में जो रिलेशनशिप है, चाहे वो पार्टनरशिप की हो, लैंडलॉर्ड या टीनेंट की हो या प्रिंसिपल एजेंट की हो, तो आप ये मान के चलेंगे कि उनके बीच में ये रिलेशनशिप है। लेकिन अब अगर कोई पर्सन आता है और कहता है कि there no such relationship exist, ऐसी कोई रिलेशनशिप उनके बीच में एग्जिस्ट नहीं करती, वो डिनाई करता है उस चीज़ को लेकर, तो burden of proof भी उसी पर्सन के ऊपर होगा जो इस चीज़ को डिनाई करेगा। यानी कि दो पार्टीज़ हैं, उनके बीच में ये देखा जाता है कि उनके बीच में रिलेशन है, तो यही मानते हैं हम that there is a relation. लेकिन अगर कोई पर्सन इस चीज़ को लेकर डिनाई करता है तो burden of proof भी उसी के ऊपर है कि वो ये चीज़ प्रूव करे कि उनके बीच में ऐसा कोई रिलेशनशिप नहीं है। So this is section 109, again very simple. अब बात करते हैं सेक्शन 110 की। सेक्शन 110 क्या कहता है? प्रूफ एज टू ओनरशिप। मान लीजिए कोई पर्सन है जो कि कोई भी पर्सन है या मैं हूँ, मेरे पोजेशन में कोई भी लैंड है, कोई पेन है, कोई, अ, कोई पर्टिकुलर थिंग है या कुछ भी है, अगर कोई चीज़ मेरी पोजेशन में है तो वो चीज़ मेरी है, यानी मैं उसकी ओनर हूँ। अब अगर कोई पर्सन आके कहता है कि नहीं, she is not the owner, उस पर्टिकुलर चीज़ के वो ओनर नहीं है, तो burden of proof भी उसी पर्सन के ऊपर होगा कि वो ये चीज़ प्रूफ करे कि ये, अ, पर्टिकुलर जो भी थिंग है, चाहे लैंड हो, पेन हो, फॉर एन एग्जांपल हम ले रहे थे, तो वो कुछ भी हो, तो अगर मैं वो पर्सन डिनाई कर रहा है तो burden of proof भी उसी के ऊपर होगा कि वो चीज़ प्रूफ करके बताए कि ये पर्टिकुलर ओनर नहीं है उस पर्टिकुलर थिंग का। ठीक है, burden of proof as to ownership किसका क्या होगा? वेरी सिंपल, हमको यहाँ पे ओनरशिप को लेकर, अ, burden of proof किस पे होता है? जो इस चीज़ को डिनाई करता है कि वो ओनर नहीं है, तो वही प्रूफ करो कि ये ओनर कैसे नहीं है। ठीक है, अब बात करते हैं हम सेक्शन 111 की।
The proof of good faith in a transaction where one party is in relation of active confidence. देखो थोड़ा सा कोई बहुत मुश्किल नहीं है, इसमें भी वही बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं, लेकिन थोड़ा सा इस सेक्शन को ब्रेक करके मैंने यहाँ लिखा है। क्या कह रहे हैं, जहाँ कहीं पे भी किसी दो पार्टीज़ के बीच में कोई ट्रांजैक्शन है, ठीक है, और उस ट्रांजैक्शन की वजह से एक जो पार्टी है इज़ इन एक्टिव कॉन्फिडेंस, यानी कि जो भी पार्ट जो भी पार्टी है वो ऐसी पोजीशन में है ऑफ द एक्टिव कॉन्फिडेंस के पोजीशन में है, और आपके सामने एक क्वेश्चन है कि वो जो ट्रांजैक्शन किया गया है वो गुड फेथ में किया गया है या नहीं, तो यहाँ पे burden of proof किस पे होगा कि ये प्रूफ करने का कि वो ट्रांजैक्शन गुड फेथ में किया है या नहीं, ये उसी पर्सन में होगा जो कि एक्टिव कॉन्फिडेंस में। ठीक है, क्या कहना चाह रहा है कि दो पार्टीज के बीच में अगर कोई ट्रांजैक्शन होता है जिसमें से एक पार्टी एक्टिव कॉन्फिडेंस में है और आपके सामने एक क्वेश्चन है कि वो जो ट्रांजैक्शन है वो गुड फेथ में किया गया है या नहीं, तब burden of proof यानी कि गुड फेथ का जो ट्रांजैक्शन है इस चीज़ को प्रूव करने का बर्डन उसी पर्सन पे है जो कि एक्टिव कॉन्फिडेंस में है। ठीक है, अब I think so ये आपको एक छोटा सा जस्ट सिंपल भाषा में मैंने आपको समझा दिया 111 क्या कहना चाहता है। अब बात करते हैं हम एक एग्जाम्पल की। क्या है, the good faith of a sale by a client to attorney, यानी कि एक क्लाइंट ने, ठीक है, क्या किया है, एक सेल की है किसी भी प्रोडक्ट की अटॉर्नी को। ठीक है, अब इनके बीच में क्या हो गया, एक ट्रांजैक्शन हो गया। ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है ना, एक जो क्लाइंट है वो एक सूट लेकर आता है तो और वो ये कहता है अब अपने को क्या प्रूव करना है, इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन को गुड फेथ में किया है या नहीं। अब एक्टिव कॉन्फिडेंस में यहाँ पे कौन है, ऑफ कोर्स क्लाइंट है, क्योंकि उसने उसके साथ क्या किया, सेल किया, तो यहाँ पे एक्टिव कॉन्फिडेंस में कौन हुआ, सॉरी यहाँ पे किसको सेल किया है, अटॉर्नी को किया है, तो यहाँ पे एक्टिव कॉन्फिडेंस में कौन हुआ, अटॉर्नी। तो good faith of the transaction कौन प्रूव करेगा, अटॉर्नी ही प्रूव करेगा। वापस से बता देती हूँ, एक क्लाइंट ने एक सेल किया अटॉर्नी को कि अब जो इनके बीच में ट्रांजैक्शन है अब वो गुड फेथ में किया है नहीं, तो यहाँ पे एक्टिव कॉन्फिडेंस में कौन हुआ, अटॉर्नी हुआ, और यही चीज़ कौन प्रूव करेगा कि ट्रांजैक्शन गुड फेथ में किया गया है या नहीं, वो अटॉर्नी ही प्रूव करेगा। ठीक है, सो ये होता है यहाँ पे हमारा सेक्शन 111 समाप्त। So it shall be the conclusive proof that that such person is a legitimate son of that person. वही जो बात मैंने अभी आपको कही, इसका एक एक्सेप्शन है, वो ये है कि if the parties didn't have the access to each other at the time of begotten, यानी कि जब एक चाइल्ड किसी फीमेल के अंदर आता है, बिगॉटन का जो टाइम होता है, उस समय उन दोनों लोगों यानी जो दोनों पार्टी थी, that mother and the other person, उन दोनों के बीच में एक्सेस नहीं थी, तब ये चीज़ आप, तब लेजिटिमेसी का कंक्लूसिव प्रूफ नहीं होगा, तब यहाँ पे ये एक्सेप्शन बनता है। अब इसके बारे में कुछ केसेस हैं, ज़रा हम वो देख लेते हैं। पहला है कांति देवी वर्सेस रोशीराम। इसके अंदर ये हेल्प किया था, यहाँ पे एक्सेस को इंटरप्रेट किया था कि एक्सेस मतलब क्या, तो यहाँ पे एक्सेस मतलब सेक्सुअल एक्सेस, एक्सेस की बात की गई है। सेकंड केस क्या है यहाँ पे, Gautam versus state of Bengal. ये क्या कहता है कि अगर यहाँ, अब ये देखो कंक्लूसिव प्रूफ है, दिस इज द फाइनल, आप इसको कोई क्वेश्चन नहीं कर सकते हो, तो डीएनए टेस्ट नहीं होगा इन नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस। अगर आपके नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस है, 128 डेज बाद में एक चाइल्ड बॉर्न हो रहा है, तो आप डीएनए टेस्ट नहीं करवा सकते हैं। Why? Because that is already the conclusive proof that that child is the legitimate child of that person. फिर हम बात करते हैं Rohit Shekhar versus N D Tiwari. इसमें क्या कहते हैं कि डीएनए टेस्ट करा जा सकता है, ठीक है, वो कब किया जा सकता है? सिर्फ तभी जब prima facie is of serious nature, यानी कि आपको शुरू में ही ऑन फेस केस ऐसा लगता है कि बहुत सीरियस नेचर का है, तो उस केस के अंदर आप डीएनए टेस्ट करवा सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं सेक्शन 113 की। 112 में आई थिंक सबको समझ में आएगा, बैरक को लैंग्वेज को मैंने तोड़ के वहाँ पर आपको इजीली एक्सप्लेन किया, आपको मैंने यहाँ पे एक्सेप्शन में बता दिया और हमने तीन केस लॉज भी डिस्कस कर लिए। अब बात करते हैं the proof of cessation of a territory, यानी सेक्शन 113। ठीक है, सेक्शन 113 क्या कह रहा है, whenever any official gazette before the government of Indian act 1935, यानी कि इंडियन एक्ट 1935 से पहले, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से पहले अगर किसी भी ऑफिशियल गैजेट के अंदर, ठीक है, any territory of British rule has ceded to the Indian rule, यानी कि जो भी इन दी ब्रिटिश रूल के अंदर जो भी हमारी टेरिटरी है वो इंडियन रूल से सीज हो गई हो, हट गई हो, और ऑफिशियल गैजेट्स में ये मेंशन है, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एक्ट से पहले कोई ऑफिशियल गैजेट है और उसमें लिखा गया है कि ब्रिटिश रूल के इस पर ये पर्टिकुलर टेरिटरी ब्रिटिश रूल में सीज कर जाती है to be an Indian territory, तो ये कंक्लूसिव प्रूफ है कि उस पर्टिकुलर डे पे, यानी जो ऑफिशियल गैजेट में डे मेंशन है उस डे पे उस पर्टिकुलर टेरिटरी का वैलिड सीजेशन हुआ था। ठीक है, क्या कह रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट 1935 से पहले ऑफिशियल गैजेट में ये लिखा है कि एक पर्टिकुलर टेरिटरी ब्रिटिश रूल की वो सीज कर जाती है टू इन इंडियन रूल, तो ये बात कंक्लूसिव प्रूफ है कि उस डे पे जो ऑफिशियल गैजेट में डे मेंशन है उस पर्टिकुलर डे के ऊपर एक वैलिड सीजेशन हुआ था। So this is it about the 113. So 112 talk about again the conclusive proof, 113 again talk about the conclusive proof, ठीक है। और 111 ए पढ़ा था हमने, उसके अंदर हमने शैल प्रिजम्पशन की बात करी थी। अब चलते हैं आगे। चलिए अब हम लोग डिस्कस कर चुके हैं टिल सेक्शन 111, एग्जाम्पल्स के साथ डिस्कस किया, जहाँ जहाँ केस लॉस की ज़रूरत थी मैंने वहाँ पे आपको केस लॉस भी बता दिए। अब हम बात करते हैं यहाँ पे सेक्शन 111 ए की। अब देखो इसके बाद में जो सेक्शंस हैं वो न्यू प्रिजम्पशंस पे बेस्ड है, यानी किसी में सेल्फ शेल प्रिज्यूम किया है, किसी में मे प्रिज्यूम किया है, कोई कंक्लूसिव प्रूफ का सेक्शन है। तो जैसे जैसे सेक्शन पढ़ेंगे मैं वैसे वैसे आपको बताती जाऊंगी कि इस पर्टिकुलर सेक्शन में कैसा प्रिजम्पशन लिया गया है, ठीक है। सो अभी हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, सेक्शन 111 की। सेक्शन 111 बात किसके बारे में करता है, the presumptions as to certain offences, कि कुछ ऑफेंसेस हैं जिनके लेकर हम क्या प्रिजम्पशन करते हैं वो इस पर्टिकुलर सेक्शन में बताया गया है। अब ये सेक्शन कब ऐड किया गया था, 1984 में से ऐड किया गया था, और इसमें सेल प्रिजम्पशन है, शेल प्रिजम्पशन, ठीक है। अभी क्या कह रहा है कि wherever it is shown that any person in disturbed area, अब डिस्टर्ब्ड एरिया क्या होता है मैं आपको आगे बताती हूँ। डिस्टर्ब, अब यहाँ पे कोई भी पर्सन जो डिस्टर्ब्ड एरिया के अंदर फायर आर्म्स यूज करता है अगेंस्ट the armed forces, यानी कि चलो पहले सबसे पहले देख लेते हैं कि डिस्टर्ब्ड एरिया क्या होता है। अब इसी में आपको दे रखा है डिस्टर्ब्ड एरिया क्या होता है, कोई भी एरिया जो कि गवर्नमेंट ने उसको डिस्टर्ब्ड एरिया डिक्लेयर किया होगा, किया हो, मान लीजिए वहाँ पे कुछ भी दंगा फसाद कुछ भी हो रहा हो तो उसको गवर्नमेंट ने क्या तो डिस्टर्ब्ड एरिया डिक्लेयर किया हो, या फिर उस, उस पर या फिर उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर क्या हो, such area in which there is a disturbance of a public peace for more than one month, यानी कि एक महीने से ज़्यादा उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर क्या है, डिस्टर्बेंस है, तो ऐसे एरियाज को हम डिस्टर्ब्ड एरिया कहेंगे। अब ये सेक्शन क्या कहता है, ये ये कहता है कि अगर किसी भी पर्सन ने ऐसे डिस्टर्ब्ड एरिया के अंदर फायर आर्म्स यूज़ किए हैं against the armed forces, armed forces के अगेंस्ट, और ठीक है, अब वहाँ पे आर्म्ड फोर्सेस वो क्या कर रही हैं, they are preventing the offences, और वो उस ऑफेंस को प्रिवेंट कर रही हैं, तो कोर्ट ये प्रिज्यूम करेगा, the court shall presume, court ये प्रिज्यूम करेगा such, such of the following offences, यानी कि जो नीचे दिए गए ऑफेंसेस हैं उनको प्रिज्यूम करेगा, जैसे कि section 121, 121A, 122, 123 of IPC that all talks about abetment, criminal conspiracy, commitment, um, अटेम्प्ट, ठीक है, इन सबको लेकर क्या करेगा कोर्ट प्रिजम्पशन, यानी कि सेल्फ प्रिजम्पशन करेगा। ठीक है, बहुत ही सिंपल। अगर किसी भी पर्सन ने डिस्टर्ब्ड एरिया में फायर आर्म्स यूज़ किए हैं आर्म्ड फोर्सेस के अगेंस्ट, जो वहाँ पे उन पर्टिकुलर ऑफेंसेस को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, तब कोर्ट फॉलोइंग ऑफेंसेस को प्रिज्यूम करेगा, शेल प्रिज्यूम करेगा। That is section like abetment हो गया, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी हो गया, ऐसे ऑफेंसेस को प्रिज्यूम करेगा। डिस्टर्ब्ड एरिया क्या होता है? क्या तो गवर्नमेंट ने उसको as a disturbed area declare किया हो, या फिर एक महीने से वहाँ पे पब्लिक पीस नहीं हो, there is a disturbance of public peace, ऐसे एरियाज को हम डिस्टर्ब्ड एरिया कहते हैं। So section 101 talks about the shall presumption, shall presumption. अब हम बात करते हैं सेक्शन 112 की, जो कि क्या है, कंक्लूसिव प्रूफ का क्या है, सेक्शन है। अब ये सेक्शन क्या कहता है, किसके बारे में बात करता है, the birth during marriage conclusive proof of legitimacy, यानी कि अगर कोई भी चाइल्ड बर्थ होता है किसी मैरिज के, अ, टाइम में, ड्यूरिंग द दैट मैरिज, तो वो एक कंक्लूसिव प्रूफ है कि वो जो, अ, चाइल्ड है वो लेजिटिमेट चाइल्ड है। ठीक है, अब ये क्या कह रहा है, wherever any person is born out of a lawful marriage, यानी कि एक लॉफुल मैरिज से एक पर्सन, एक पर्सन, एक चाइल्ड बॉर्न हुआ है, between his mother and the other person, जो भी अदर पर्सन है उसकी माँ और उसके अदर पर्सन के बीच में, if that person is born within 128 days of the dissolution of marriage. अब देखो पहली कंडीशन तो वेरी क्लियर है कि लॉफुल मैरिज के, लॉफुल मैरिज से हुआ है, between his mother and other person, that person is born, then that, uh, that person is a legitimate child. Secondly, अगर वो पर्सन बॉर्न हुआ है 128 days after the dissolution of marriage, यानी कि दो लोगों के बीच में शादी खत्म हो जाती है, अब that dissolution क्या तो वो बाय डेथ हो, मान लीजिए उसका हस्बैंड मर जाता है, या फिर उनका डिवोर्स हो जाए, किसी भी रीज़न से अगर मैरिज डिसॉल्व होती है और मैरिज डिसॉल्व होने के 128 डेज बाद में वो चाइल्ड बर्थ लेता है, तो उसे हम लेजिटिमेट चाइल्ड मानेंगे of that mother and the other person. ठीक है, और ये चीज़ कंक्लूसिव प्रूफ है, इसके आगे ना आपको कोई एविडेंस वेविडेंस देने की कोई ज़रूरत नहीं है। This is the conclusive proof, this is the final, आपके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता if this is the thing. ठीक है, so this is for the section 112। इसके हम थोड़े केस लॉस और एक एक्सेप्शन देखते हैं। चलिए अब हम बात कर रहे हैं सेक्शन 113 ए की। अब यहाँ पे शैल प्रिज्यूम का एक सेक्शन देख लिया, दो कंक्लूसिव प्रूफ के सेक्शन देख ली। अब देखते हैं मे प्रिज्यूम का सेक्शन, इसको ऐड किया था 1983 के अंदर। किस बारे में बात करता है? Presumption as to abetment of suicide of a married women, यानी कि यहाँ पे हम प्रिजम्पशन लेंगे किसके बारे में, अगर कोई मैरिड वुमेन सुसाइड कर लेती है तो उसके बारे में। तो क्या कहना चाह रहे हैं, अगेन पूरे जो सेक्शन को है, बैरक की जो लैंग्वेज है उसको मैंने थोड़ा सा शॉर्ट में कट कर करके, ब्रेक कर करके लिखा है। Wherever there is a married woman, अगर एक शादीशुदा औरत है वो सुसाइड कमिट करती है within the seven years of marriage, अपने शादी के सात साल के अंदर अंदर अगर वो सुसाइड कमिट करती है और ये चीज़ शोन की गई है कि क्या तो हस्बैंड ने या उस हस्बैंड के रिलेटिव ने उसके ऊपर क्रूअल्टी की है, उसके ऊपर मारा पीटी की है, उसके ऊपर क्रूअल्टी की है, तो कोर्ट मे प्रिज्यूम, कोर्ट मे प्रिज्यूम कर सकती है कि उसकी जो सुसाइड है उसको अबेट किसने किया है, उसके हस्बैंड ने या उसके रिलेटिव्स ने। ठीक है, क्या कह रहे हैं, अगर कोई भी शादीशुदा औरत अपने सात साल के, सात साल की शादी के भीतर भीतर सुसाइड कमिट करती है और ये चीज़ शो कर चुके हैं कि हस्बैंड या उसके रिलेटिव्स ने उसके ऊपर क्रूअल्टी की है, कोई मारा पीटी की है या कुछ भी किया है, तो कोर्ट मे प्रिज्यूम कर सकती है कि जो उसकी सुसाइड है वो अबेट किसने करी, क्या तो उसके हस्बैंड ने करी है या रिलेटिव ने करी है। ठीक है, बहुत सिंपल, मे प्रिज्यूम करना था, हमने hundred and section, section thirteen, hundred and thirteen भी देख लिया, ये देख लिया। ये बहुत सारी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, जैसे ये 1983 है, ये इंपॉर्टेंट है, ये एमसीक्यूज में पूछते हैं, इसलिए हर सेक्शन का ये याद रखना। 113 में कौन सा, 113 ए में कौन सा प्रिजम्पशन किया है, मे प्रिज्यूम, ये भी एमसीक्यूज में पूछा जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं हम सेक्शन 113 ए की, बी की, सॉरी बी क्या कह रहा है, अगेन शेल प्रिज्यूम की बात कर रहा है, यानी अब शेल प्रिज्यूम का ये कौन सा है, दूसरा सेक्शन हम देख रहे हैं। ठीक है, 1986 में इसको ऐड किया गया था, अगेन इंपॉर्टेंट चीज़ है, एमसीक्यूज में आ सकता है, बिल्कुल ध्यान रखना। यहाँ पे presumption as to dowry death लेंगे हम। अब मान लीजिए कहीं पे भी कोई dowry death is under the question, मान लीजिए शादी हुई, अब आपको लगता है कि यार यहाँ पे जो इसकी डेथ है वो क्या तो शायद डॉरी डेथ के कारण हो सकती है, तो अब इज इन क्वेश्चन क्या है, dowry death is in question. अब ये शो कर चुके हैं कि उसकी डेथ से पहले उससे क्या तो डॉरी की डिमांड की गई थी, ठीक है, या फिर उसको हैरेस किया गया था या उस पर क्रूअल्टी की गई थी। ठीक है, क्या क्या चीज़ें शो कर चुके हैं हम कि उसकी डेथ से सून बिफोर हर डेथ ये शो कर चुके हैं कि उससे क्या तो डॉरी की डिमांड की गई है या उसको हैरेस किया गया है डॉरी के लिए या उस पर क्रूअल्टी की गई है डॉरी को लेकर, तो कोर्ट शेल प्रिज्यूम करेगी। ये चीज़ प्रूफ हो गई है तो कोर्ट को प्रिज्यूम करना पड़ेगा कि ये डॉरी डेथ है। The court shall presume that it's a dowry death. ठीक है, अब इसके बारे में हम एक केस लॉ देख लेते हैं। बहुत ही सिंपल था, इसमें भी कुछ नहीं था। हाँ, Hiralal versus state of Delhi, इसके अंदर सून बिफोर डेथ को इंटरप्रेट किया गया है और ये कहते हैं there is no specific time court shall see whether there is a relation between dowry and death. मतलब ऐसा कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं है कि आप सिर्फ केवल एक महीने पहले तक का ही देखोगे सून बिफोर डेथ कि ठीक है, या फिर दो दिन पहले का देखोगे। No, there is no such time mention. कभी भी हो सकता है, मान लो उससे दो साल पहले उससे कोई डॉरी मांगी हो तो there is no specific time between the, uh, to make a relation between the dowry and death. ठीक है, so Hiralal versus state of Delhi हम देख लिए, थर्टीन बी बी यहाँ पे समाप्त होता है। अब हम बात करते हैं हमारे लास्ट सेक्शन की। ओके, अब हम यहाँ पे देख रहे हैं क्या सेक्शन 114 ए। 14 ए क्या कहता है, अगेन हमको प्रिजम्पशन लेना है about as to the absence of consent in certain prosecution. इसको 1983 में ऐड किया गया था और ये शेल प्रिजम्पशन की बात करता है, यानी कि ये शेल प्रिजम्पशन का हमारा तीसरा सेक्शन है। ठीक है, दो एक सेक्शन हमने मे प्रिज्यूम का देखा, दो सेक्शन हमने कंक्लूसिव प्रूफ के देखे और टोटल तीन सेक्शन हम लोग शैल प्रिज्यूम के देख रहे हैं। ठीक है, अब ये क्या कह रहा है, where a matter pertain to a section 376 two A to N, यानी कि ये पर्टिकुलरली रेप के केसेस हैं अगर आपने आईपीसी में पढ़े होंगे तो। ठीक है, और ये तो ये क्या जो भी आपका मैटर है वो पर्टिकुलरली रेप केसेस के बारे में है और ये प्रूफ किया गया है कि मतलब ये चीज़ शोन है कि यहाँ पे sexual intercourse has been taken place, sexual intercourse हुआ है। अब एक लड़की आती है जो विमेन है, उसने ये कहा कि उसने कंसेंट नहीं दी थी, she says कि उसने कंसेंट नहीं दी थी, तो कोर्ट शैल प्रिज्यूम करेगा that she didn't consent, उसने कंसेंट नहीं दी थी, तो रेप यहाँ पे कमिट हुआ है, कोर्ट ये प्रिज्यूम करके चलेगा दैट उसका प्रिजम्पशन। अब यहाँ पे प्रिजम्पशन क्या है, एज टू दी कंसेंट, कि उसने कंसेंट नहीं दी थी। ठीक है, बहुत सिंपल। 14 क्या कहता है, अगर कोई मैटर पर्टेन टू रेप है और ये चीज़ शोन की गई है कि एक सेक्सुअल इंटरकोर्स टेक प्लेस हुआ है, विमेन आती है और वो ये कहती है कि उसने कंसेंट नहीं दी थी, तो कोर्ट यही प्रिज्यूम करेगा कि उसने कंसेंट नहीं दी थी। Court shall presume that she didn't given the consent. So this is for section 114 A. तो हमारा burden of proof का चैप्टर 7 यहीं समाप्त होता है। I hope आप सबको समझ में आया होगा। मैंने बहुत ज़्यादा भा-, भारी भरकम काम नहीं किया है, आपको सेक्शंस को इजी एक्सप्लेनेशन दी है, एग्जाम्पल से आपको समझाया है और जहाँ मुझे केस लॉज ज़रूरी लगे मैंने वहाँ आपको केस लॉज बताए हैं। I hope आप सबको ये चीज़ समझ में आई होगी। आपको समझ में आया है तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है, उसके बाद में आपको क्या करना है, चैनल ए, वीडियो को लाइक कर दो, मतलब कुछ सेकंडों का काम है, है ना। पास में एक बटन होगा जो रेड कलर का सब्सक्राइब है, उसको सब्सक्राइब्ड कर दो और लाइक कर दो, ठीक है। Just few second, few seconds का काम है, ठीक है। So thank you so much, please keep supporting me. और कोई और वीडियोस बनाने हैं तो कमेंट सेक्शन में बता देना कि किस सब्जेक्ट के ऊपर या किस टॉपिक के ऊपर बनानी चाहिए। कोई प्रॉब्लम हो, इसमें कुछ नहीं समझ में आया हो तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मेरी instagram आईडी पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए या कुछ भी चाहिए। That is judiciary just legal laws, पूरा यहाँ पे मैं नहीं लिख पाऊँगी, आप समझ जाएगा। जुडिशरी जस्ट बीच में ये है, फिर है जस्ट लीगल लॉस, ऐसे करके मेरी instagram पे आईडी है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेरी आईडी का लिंक डाल दूँगी, आप वहाँ से मेरे को फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप वहाँ जाके मुझे मिल सकते हैं। कोई और क्वेरी हो instagram पे मुझे डीएम कर दीजिए। Thank you so much, till then bye bye, take care.